हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टडी एग्जाम पर। आज हम आपके जीके से महत्वपूर्ण 50 एमसीक्यू करेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय नुकसान ना करते हुए सीधे हम क्वेश्चन आंसर पे बात करते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा था, तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा स्पुतनिक था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कब की गई थी, तो 1936 ईस्वी में किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि अरब सागर की रानी किस नगर को कहा जाता है, तो कोचीन नगर को कहा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है, चार नंबर क्वेश्चन है कि आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी, तो सिंगापुर में किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि ऑटोबायोग्राफी पुस्तक किसने लिखी है, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखा गया है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि गिद्धा नृत्य का संबंध किस राज्य से है, तो गिद्धा नृत्य का संबंध आपके पंजाब राज्य से है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि ऑल इंडिया रेडियो को आकाशवाणी का नाम किस वर्ष दिया गया था, तो वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में दिया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था, तो भगत सिंह के द्वारा दिया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि ए मेरे वतन के लोगों देशभक्ति गीत किसने लिखा था, तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा प्रदीप कुमार के द्वारा लिखा गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि कथकली कहाँ का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है, तो केरल राज्य का नृत्य है। अगला क्वेश्चन है कि करो या मरो का नारा किसने दिया था, तो महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि कुचिपुड़ी किस राज्य का नृत्य है, तो आंध्र प्रदेश राज्य का नृत्य है। देखिए इसके आगे आपका तेरह नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि केंद्रीय चमड़ा अन्वेषण इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है, तो चेन्नई में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि केंद्रीय जांच ब्यूरो की स्थापना किस वर्ष की गई थी, तो वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि क्रिकेट का मक्का किस खेल के मैदान को कहा जाता है, तो लॉर्ड्स के खेल के मैदान को कहा जाता है, जो कि आपके लंदन शहर में स्थित है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है, सोलह नंबर क्वेश्चन है कि क्रिकेट खेल का जन्मदाता किस देश को कहा जाता है, तो इंग्लैंड देश को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि खालसा सेना की स्थापना तथा पाहुल पर्व के प्रवर्तक कौन थे, तो गुरु गोविंद सिंह थे। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि गरबा नृत्य का संबंध किस राज्य से है, तो गुजरात राज्य से इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में है, तो ऋग्वेद में आपका गायत्री मंत्र का उल्लेख हमको देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है कि आराम हराम है का नारा किसने दिया था, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है कि गीत गोविंद के रचयिता कौन थे, तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा जयदेव थे। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि गीतांजलि के कवि कौन थे, तो गीतांजलि किसके द्वारा लिखा गया था, तो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया था।
अगला क्वेश्चन है कि गुग्गा नाम से किस भारतीय खिलाड़ी को जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा गीत सेठी को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि गोदान और गब्बन दोनों किस लेखक के रचनाएं हैं? तो मुंशी प्रेमचंद की दोनों रचनाएं हैं, एक आपका गोदान और एक आपका गब्बन। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो गोबर गैस में मुख्य रूप से आपका मीथेन पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि ग्रैंड मास्टर शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो शतरंज के खेल में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन थे? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा देविकानंद खत्री थे। तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा कि देविकानंद खत्री इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो चिकित्सा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि चेकमेट किस खेल से संबंधित है? तो शतरंज खेल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा दिया गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कार्य के लिए दिया जाता है? तो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा जॉन लोगी बेयर्ड के द्वारा किया गया था। तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि ड्यूस शब्द किस खेल से संबंधित है? तो टेनिस खेल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि तानसेन सम्मान किस राज्य की सरकार ने शुरू किया था? तो मध्य प्रदेश राज्य के सरकार के द्वारा शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन खेल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है कि देशबंधु की उपाधि किससे संबंधित है? तो चित्तरंजन दास से संबंधित है। देखिए इसके आगे आपका 40 नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि द्रव्य सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? तो यह आपका पास्कल के नियम से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है तो खेल के उत्कृष्ट प्रशिक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है, यानी कि साधारण रूप से कहें तो यह आपका जो पुरस्कार है यह आपका कोच को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि धर्म चक्र प्रवर्तन कहाँ किया गया था? तो सारनाथ में किया गया था। इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि नेशनल शुगर रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में स्थित है।
अगला क्वेश्चन है कि नौसेना अकादमी कहाँ पर स्थित है? तो गोवा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो लाला लाजपत राय को कहा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि पृथ्वी तथा अन्य ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, यह किसका कथन है? तो यह आपका कापरनिकस का कथन है। अगला क्वेश्चन है कि बिहू का संबंध किस राज्य से है? तो बिहू का संबंध आपका असम राज्य से है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि बीजक का रचयिता कौन है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा कबीर दास आपके बीजक के रचयिता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था। और आज का लास्ट क्वेश्चन दे रहा है, 50 नंबर क्वेश्चन है कि भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो भारत का मैनचेस्टर आपके अहमदाबाद को कहा जाता है। तो आज हमने महत्वपूर्ण 50 एमसीक्यू लगाए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।